दोस्तो रमश्कार करनल अजय सीव अजय एस्ट्रोमनी ग्रूफ फर्स्ट क्लोबल एस्ट्रोफनेंस डिजल चैनल से आपसे मुखादी बता हूँ आज 17 जुलाई सन दोहजार तेश सो बार दोस्तो लोहा एब हम मेटल मार्केट पर लगातार हमाँ अपडेट देते हैं चैय भी बताते हैं कि क्या संभाव ना बन सकती है आज यदि हम टीम्टी 12 mm के सरीय के बाव देखें तो एमदाबाद के अंदर 700 रुपे की अच्छी तेजी के साथ ये 27,496 के पर बंदवा बैंगलोर के अंदर 47,400 चिन्नाई में 48,000 और दुर्गापुर में 43,600 के बाव हैं दि 48,500 और गाजियाबाद में 49,000 के बाव रहें यदि हम एमदाबाद को थोड़ा सा फोकस करके कुछ हम चर्चा करें तो देखिए यदि हम लगबग 9 जुलाई से हम देखें जो 48,500 से ये टूरता टूरता लगबग 46,900 रुपे पर आ गया है और लगातार इसके अंदर गिरा ये सही समय है कि यहां से आने वाले कुछ 2 या 4 दिन के अंदर 5 दिन के अंदर संभाता है लोहे के अंदर तेजी की संभावना से इनकार नहीं किया जा सकता है दोस्तो तेजी आने के बाद तेजी और मंदी आने के बाद मंदी कहने से कभी किसी को कभी लाब नहीं होता है ल जो दौपयर तक के जो हमारे पास भाव थे दुर्गापूर में जो वायर 5.5 mm का 44,000 के भाव थे दुर्गापूर 12G HB के भाव वो 46,500 थे और दुर्गापूर 20G Binding के भाव 53,200 के भाव हैं जालना में 5.5 mm वायर के भाव 54,500 है जालना 12G HB 58,000 के भाव है जालना 18G Binding 62,000 के भाव है राइपूर 5.5 mm वायर 46,000 के भाव है राइपूर 12G HB के भाव 48,700 के भाव है और राइपूर 20G Binding के भाव 55,000 रुपे के भाव है तो दोस्तों ये वायर मार्केट के भाव है आइनन मार्केट के और इसके अंदर भी यदि हम देखे थोड़ा सा यदि हम वायर के ओपर भी थोड़ा सा डिटेल में हम देख लें यदि दुरगापूर की तरफ पे ही चर्शा कर लेते हैं कि 5.5 mm दुरगापूर के भाव जो की लगबग 9 जुलाई को 45,200 ये घट कर 44,000 रुपे तक के नीचे आके देखे वे हैं और ये एक अच्छा लेबल है यदि आप इस पे नज़ा रखना चाहते हैं तो हमारी गड़ना ये ही कहती है कि इसमें कभी भी बाउंस बैक होने की संभावनाव से इंकार नहीं किया जा सकता दूसरा आप और आगे हम चलें तो दूसरे स्क्रैप के ओपर भी बात कर लेते हैं इसक्रैप एमदाबाद के अंदर 35,500 के भाव हैं अलंग 36,000 है भावनागर 36,000 है चिन्नाई 32,000 है भिवाडी 32,200 है और दुर्गापूर 38,500 के भाव गताई जा रहे हैं साथ साथ यदि दिल्ली देखें तो 48,900 के भाव हैं और मंडी गोविंदगर 34,800 के भाव हैं यदि हम भिवाडी की पर चल्चा कर लेते हैं थोड़ा सा यदि भिवाडी पर देखें तो जुलाई के फर्स वीक के आसपास जो 33,400 के आसपास के भाव थे अब ये बढ़कर ग पर ये आने वाले कुछ समय के अंदर इसमें तेजी की संभावनां से इंकार नहीं किया जा सकता दोस्तों ये सभी जानकारिया आपको रिसर्च, एजुकेशन और ट्रेनिंग परपस से दी जारी है किसी भी प्रकार का लाभानी की जिम्यदारी हमारा चैनल नहीं लेता है आप लोहा या मैटल वजारी की विशेश रिपोर्ट के लिए आप हमसे संपर कर सकते हैं नंबर स्क्रीन पे है औल देबरी बैस्ट गुड लग हैपी ट्रेडिंग